Hello everyone, welcome back to my channel One Step for Education. Now we will discuss worksheet 80 for class 6 to 8. This is your common worksheet. Date is 6 October 2020. यहाँ आपको अपना नाम लिखना है, इधर अपनी क्लास टीचर का नाम लिखना है। Today worksheet topic is pollution. आज की आपकी worksheet का टॉपिक है पोल्यूशन मीन्स प्रदूषण। आइए अब देखते हैं। Pollution is the introduction of harmful material into the environment. Pollution का मतलब क्या होता है, पोल्यूशन की डेफिनेशन क्या होती है? हार्मफुल चीज़ों का हमारे एनवायरनमेंट में मिल जाना या हार्मफुल चीज़ें जो हमारे एनवायरनमेंट में मिल जाती हैं उसे क्या कहते हैं? पोल्यूशन। उससे क्या होता है? एयर पोल्यूट हो जाती है, वाटर पोल्यूट हो जाता है, लैंड पोल्यूट हो जाती है। आइए अब आगे देखते हैं। It makes land, water, air dirty and makes them unsafe और अनसूटेबल टू यूज़। ये पोल्यूशन से क्या होता है? इसमें हार्मफुल चीज़ें मिल जाती हैं हमारे एनवायरनमेंट में जो हमारे लिए सेफ नहीं होती, और ये क्या करता है? लैंड को, ज़मीन को, पानी को, एयर को गंदा बनाता है और उसे अनसेफ और अनसूटेबल टू यूज़, उसे यूज़ करने लायक नहीं छोड़ता। Pollution affects our health and environment adversely. Pollution हमारी हेल्थ को अफेक्ट करती है, हमारी हेल्थ पर प्रभाव डालती है और हमारे एनवायरनमेंट में भी। जिस एनवायरनमेंट में हम रह रहे हैं अगर वो ही एनवायरनमेंट पोल्यूटेड हो जाएगा तो हमारी हेल्थ में तो ऑटोमेटिकली उसके इफ़ेक्ट्स दिखेंगे ही। लाइक हम एयर, हमारे आसपास की एयर ही पोल्यूटेड होगी तो उस एयर को हम इनहेल करेंगे तो वो जो उसके पोल्यूटेंट्स है वो हमारे अंदर जाएंगे और हमारी हेल्थ को ख़राब करेंगे। Many human activities pollute our environment. बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हमारे एनवायरनमेंट को पोल्यूट करती है। For example, air pollution is caused by the smoke coming out from the vehicles and factories. Air pollution किसके द्वारा होता है? जो भी फैक्ट्रीज से धुआं आता है, स्मोक आता है, या फिर जितने भी व्हीकल्स होते हैं उनसे जो स्मोक निकलता है उससे क्या होता है? एयर पोल्यूशन होता है। Main types of pollution are, यहाँ पे आपको पोल्यूशन के टाइप्स दिए हुए हैं, air pollution, land pollution, noise pollution, water pollution. Air pollution हवा को दूषित करता है, वाटर पोल्यूशन पानी को दूषित करता है, लैंड पोल्यूशन हमारी ज़मीन को या हमारी सॉइल को दूषित करता है, एंड नॉइज़ पोल्यूशन जितना भी साउंड हमारे आसपास होता है वो हमारे कान को अच्छा नहीं लगता, उसे कहते हैं noise pollution.
अब आगे आपको क्वेश्चंस दिए हुए हैं। Answer the following questions. Identify and label the type of pollution shown in the following pictures. Here you can see there are four pictures of different types of pollution. आपको यहाँ एयर में पोल्यूशन दिख रहा है, एयर में देखो कितना स्मोक दिख रहा है, तो ये कौन सा होगा? एयर पोल्यूशन। यहाँ इस जो इन पर्सन आपको दिखाया हुआ है उससे ये साउंड बर्दाश्त नहीं हो रहा, तो ये कौन सा पोल्यूशन होगा? Noise pollution. The unwanted sound, मतलब जो अनप्लीजेंट साउंड जो हमारे कानों को सुनना अच्छा नहीं लगता, उसे हम क्या कहते हैं? नॉइज़। तो इससे ये कान, इसके कानों को ये साउंड सुनना अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए इसने अपने कान बंद कर दिए, तो ये कौन सा पोल्यूशन होगा? नॉइज़ पोल्यूशन। आप यहाँ देख रहे हैं पानी में कितनी आपको डर्टीनेस दिख रही है, ये गंदा फैक्ट्रीज का वेस्ट आ रहा है, तो ये कौन सा पोल्यूशन है? वाटर पोल्यूशन। इधर आपको सॉइल दिख रही है, सॉइल में गार्बेज डालते हैं या फिर प्लांट्स को उखाड़ देते हैं, काट देते हैं, उससे कौन सा पोल्यूशन होता है? लैंड पोल्यूशन। या फिर सॉइल्स, फॉरेस्ट हटा हटा कर, पार्क हटा हटा कर वहाँ पर फैक्ट्रीज वगैरह, शॉपिंग मॉल्स बनाते हैं, उससे भी लैंड पोल्यूशन होता है। Question number two is discuss the causes of air pollution in Delhi with your family members and find some ways to reduce it. आपको अपने फैमिली से डिस्कस करना है एयर पोल्यूशन के बारे में, क्योंकि दिल्ली में बहुत ज़्यादा एयर पोल्यूशन हो रहा है इन रिसेंट ईयर्स। तो आपको कुछ ऐसे तरीके बताने हैं जिससे एयर पोल्यूशन दिल्ली का कम हो सके। आपको अपनी फैमिली से डिस्कस करना ही है। तो देखिए मैंने कुछ लिखा है, राइडिंग अ बाइक और वॉकिंग इंस्टेड ऑफ ड्राइविंग। आप कार की बजाय बाइक चलाएं, उससे फ्यूल भी कम लगता है और जितना कम फ्यूल लगेगा उतना एयर पोल्यूशन कम होगा। और जो कार्स होती हैं उसमें से पीछे से स्मोक बहुत ज़्यादा निकलता है, तो इट्स बेटर कि आप बाइक चलाएं, और या फिर अगर आप इतना डिस्टेंस है कि ट्रैवल कर सकते हैं पैदल, तो आप बाय वॉकिंग ट्रैवल करें। Second is taking a bus और पब्लिक ट्रांसपोर्ट। अगर हर इंसान अपनी पर्सनल कार लेकर जाएगा तो रोड पर कार ही कार हो जाएंगी। इससे अच्छा कि आप बस लें या फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट लाइक मेट्रो या फिर वो जो बस होती हैं या फिर जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं, या फिर आप कार पूलिंग भी कर सकते हैं कि एक ही कार में ज़्यादा लोग बैठ सकते हैं। आप डेज़ डिवाइड कर सकते हैं कि मंडे को आप, मैं आपकी कार में बैठूंगा, Tuesday को आप मेरी कार में बैठना, जैसे कि ऑड इवन हुआ भी था दिल्ली में। Buying a car that has great fuel efficiency. आप, आपको कार ही चलानी है तो आप ऐसी कार खरीदें जिसकी फ्यूल एफिशिएंसी ज़्यादा हो, उससे क्या होगा, स्मोक ज़्यादा नहीं निकलेगा और आपकी एयर पोल्यूशन होने से बच जाएगी, आपकी एयर कम पोल्यूटेड होगी as compare to another car. ये थी आपकी आज की worksheet. ये आपकी कॉमन worksheet थी फॉर class 6 to 8। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you.